नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आप ही के YouTube channel RMS fantasy में। साथियों, ये वीडियो grand league के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये वीडियो अगर आप देखेंगे तो आपका लाइफ टाइम काम करने वाला है और इस वीडियो के अनुसार अगर grand league की टीम में लगा रहे हैं और मैं ऐसे हिसाब से बताने वाला हूँ कि कोई सा भी मैच है, किसी भी टीम से हो या इंटरनेशनल मैच हो, फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। आप, मैं जिस प्रकार से बता रहा हूँ उस प्रकार से अगर आप लगाते हैं तो आपका grand league निकलने का चांस ज़्यादा है। और इसमें से कुछ प्लेयर है जो रिक्सी है, जो आप चाहेंगे नहीं ड्रॉप करने का, लेकिन मैं बताऊंगा आपको उस हिसाब से उसको ड्रॉप करना है। अगर आप ड्रॉप करते हैं तो वो वर्किंग करेगा और आपका जो है अंडर का डर जो है, जो मैं बताऊंगा उस हिसाब से लगाएंगे तो डर भी ख़त्म होगा, ठीक है। तो बिना समय गवाए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, उसी हिसाब से लगाना है। डर वही है कि हम आज के जो वीडियो हम जो वीडियो जो अभी हम अपलोड कर रहे हैं, जो वीडियो बना रहे हैं, वो वीडियो जो है मेरा कप्तान बेस पे है। यानी कि हम किसी भी टीम के बैट्समैन को अगर हम कप्तान बना रहे हैं तो अगेंस्ट टीम के हमके कौन कौन से बॉलर को ड्रॉप कर लेना चाहिए, अगेंस्ट टीम के कौन कौन से ऑलराउंडर प्लेयर को हमको लेना चाहिए, अगेंस्ट टीम के कौन कौन से बैट्समैन को लेना चाहिए, जिस टीम के हम कप्तान बना रहे हैं उस टीम के हमको कितना बैट्समैन लेना चाहिए, कौन कौन से बैट्समैन लेना चाहिए, कितने कितने नंबर के बैट्समैन को हमको ड्रॉप करना चाहिए। कुछ जो है हम बेसिक टिप्स, मतलब कि इसमें समझिए सत्तर से अस्सी परसेंट आपको जानकारी बिल्कुल सही निकलेगा हर मैच में, ठीक है। कुछ परसेंटेज हो सकता है शायद कहीं गलत हो जाए तो आप कुछ उसमें अपना दिमाग भी लगा सकते हैं, लेकिन हमको लगता है कि सभी जो है सही ही निकलेंगे। चलिए फ्रेंड, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। बिना समय गवाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे आप देखेंगे तो आर आर का मैच है, ठीक है, आर आर एल के, ठीक है। किसी भी मतलब कि कोई सा भी मैच हो उसमें आप ये समझ सकते हैं। अब हमको कप्तान जो करना है वो बैट्समैन को करना है, तो आपको यही सोचना है कप्तान कौन सा बैट्समैन बन सकता है। तो बैट्समैन ज़्यादातर वही कप्तान बनता है जो या तो वन डाउन आ जाए या फिर ओपनिंग करता हो, ठीक है, इतना ही। अब नंबर चार, नंबर पाँच और नंबर छः के बैट्समैन को अगर आप कप्तान लेकर के चल रहे हैं तो आपका बेवकूफ़ी है। इतने लेवल के प्लेयर को कप्तान लेकर के चलना मतलब मुश्किल है। grand league निकाला काहे के लिए हम भूसे पे लाठी पटकेंगे, पता नहीं उसमें से भूसा में से निकलेगा कि नहीं निकलेगा। तो हम ऐसे जगह क्यों ना लाठी पटके कि मतलब कि उसमें से कुछ आ सकता है। अगर मतलब लाठी अगर सही जगह लग जाए तो उसमें से निकल सकता है, आवाज़ निकले या कुछ भी निकले निकले निकले, ठीक है। तो वही वाला बात करते हैं, तो क्यों ना हम ओपनर को लेकर के चलेंगे या फिर वन डाउन को लेकर के चलेंगे। अगर आप नंबर चार और पाँच पे अगर आप जाना चाहते हैं तो मैं कहूँगा कि आप ऑलराउंडर के साथ जाइएगा। कोई ऐसा ऑलराउंडर नंबर चार पे बैटिंग करता है, पाँच पे, तो भी जाना है। अदरवाइज आप किसी को भी कप्तान ऐसे वैसे बना करके अपना पैसा बर्बाद मत कीजिएगा, मैं बता रहा हूँ। बहुत सारे मैचेज का मेरा जो है एक्सपीरियंस है, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है।
देखिए अब मान लीजिए हम तो एग्जाम्पल पे बता रहे हैं, अब आपको सोचना है कि कौन सा ओपनर है, वन डाउन है जो कप्तान बन सकता है, आपके कौन से प्लेयर पे ट्रस्ट है, किसको आप लेकर के चलना चाहते हैं, ठीक है, इस हिसाब से। जैसे कि मान लीजिए के एल राहुल है, ये भी कप्तान बनता है, बॉयज़ कप्तान बनते रहता है, जिसमें सबसे ज़्यादा अगर कप्तान बॉयज़ कप्तान है तो जोस बटलर बनता है, तो क्यों ना हम जो है जोस बटलर पे ही चले, ठीक है। तो क्योंकि इस पर जो है सबसे ज़्यादा लोगों ने कप्तान बॉयज़ कप्तान बनाए हुए, या फिर किसी को भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। रूल समझिए, जॉस बटलर को हम कप्तान बना रहे हैं, ठीक है, तो मैक्सिमम सबसे ज़्यादा मतलब कि जिस टीम के हम प्लेयर को कप्तान बनाएंगे, इस टीम के मैक्सिमम जो प्लेयर आएंगे तीन ही आएंगे, यानी बैट्समैन जो प्लेयर आएंगे तीन ही आएंगे, तीन से ज़्यादा नहीं आना है, ठीक है। मतलब समझिए नब्बे परसेंट चांस है कि तीन ही आएंगे। अब कुछ परसेंट है, दस परसेंट पाँच परसेंट कि चार बैट्समैन आ सकते हैं, तो क्यों ना हम तीन को लेकर के चलेंगे, चार के लिए पहले हम अपना दिमाग लगाएंगे, ठीक है। तो तीन को लेकर के चलना है आपको, ज़्यादातर टीमें टीम तीन को लेकर के चलने हैं, ठीक है। अभी हमारे को तो ये पता हो गया कि इस टीम के तीन प्लेयर लेकर के चलने हैं, लेकिन grand लीग की कुछ ऐसे टीमें बनेंगी कि इस टीम के हो सकता है दो ही प्लेयर आए, या हो सकता है सिर्फ अकेले जोस बटलर आए और इसका सारे बैट्समैन आउट हो जाए। तो ऐसे ऐसे भी आपको सोचना है। मान लीजिए जोस बटलर को हम कप्तान बनाए हैं, अब इसके साथ कोई ज़रूरत नहीं है कि संजू सैमसन या फिर किसी भी मतलब टीम पे आप ये लागू कर सकते हैं, या हेटमायर, ये सभी जो है तीन का कॉम्बिनेशन बना के आएंगे, ठीक है। कभी कभी होता ये है, कभी कभी कुछ मैचेज में कि सिर्फ जिसको कप्तान बनाया वही आया है, बाकी सारे उसके बैट्समैन ड्रॉप हो गए हैं, तो आपका तो grand लीग ख़राब हो गया। तो कॉम्बिनेशन ये भी बना करके चलना है, एक तो हमको तीन बैट्समैन को लेकर के चलना है, एक हमको लेकर के चलना है, इसके साथ कोई भी बैट्समैन नहीं चाहिए, इसके साथ जो है बताने वाले हैं किसको किसको लेकर के चलना है, ठीक है। एक एक लेकर के चलना है, इसके साथ दो ही बैट्समैन, एक एक लेकर के चलना है तीन बैट्समैन, एक लेकर के चलना है कि एक भी बैट्समैन नहीं, सिर्फ जोस बटलर, ठीक है। उसके बाद इसका बॉलर ऑलराउंडर जो भी है वो लेकर के चलना है। तो चलिए फ्रेंड हम यहाँ पे हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। अभी हम तो ये समझ लिए ये अपने टीम का, यानी जिस टीम को अपने कप्तान बनाए हैं वो आपका टीम है, ठीक है। जिसको अपने कप्तान बनाए हैं वो समझना है कि वो मेरा टीम है, और अदरवाइज जो जिसको नहीं बनाया है वो समझना है किसी और का टीम है, उसको हमको हरवाना है। अब देखिए हमारा जोस बटलर को कप्तान बनाया। अभी अगेंस्ट टीम का जो टीम का बॉलिंग है उसका रूल समझिए। उसका रूल यही बोलता है कि अगेंस्ट टीम के जो बॉलर है, जिसका सबसे हाई परसेंटेज में बॉलर हो, या फिर कोई ऐसा बॉलर हो जो पावर प्ले में बॉलिंग कराता हो, वह बॉलर जो है ड्रॉप हो जाएगा, मतलब कि फ्लॉप होने का चांस है। अब जोस बटलर ओपनर है, ओपनर जब उसका बॉलर आएगा तो वो फ्लॉप होगा। तो रूल यही करना है कि हमको अगेंस्ट टीम के जो बॉलिंग सेक्शन है, ये जो बॉलिंग सेक्शन आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ से एक बॉलर को लेकर के चलना है, मात्र एक बॉलर, ठीक है।
मैक्सिमम मैचेज में हमको यही अप्लाई करना है कि जो टीम बॉलिंग कर रहा है उसके मात्र एक बॉलर को लेना है, उसके बाद उसके ऑलराउंडर को लेना है, उसके बाद जो भी लेना है उसके बैट्समैन को लेना है। मैक्सिमम टीम को आपको यही लेकर के चलना है, ठीक है। उसके बाद आप जो है एक से दो टीम में आप चाहे तो बॉलिंग सेक्शन से दो बॉलर उठा सकते हैं, ठीक है, और एक ऑलराउंडर तीन। बाकी ज़्यादातर आप कोशिश कीजिए कि बॉलिंग सेक्शन से, उसके बॉलिंग सेक्शन में चाहे चार बॉलर हो या तीन बॉलर हो, ये सब आप मत देखिएगा, सबको ड्रॉप मारिए, क्योंकि जस बटलर आपका कप्तान है, वह चलेगा तो सबको बर्बाद करेगा, आपको बॉलर को ड्रॉप करके जाएगा, ठीक है, यानी कि आपके बॉलर को पिटाई करके जाएगा। अब, अब मान लीजिए एल के एन का इस तरह से आप रवि बिश्नोई, इस तरह से आप और सभी इसका बॉलर आप उठा ले रहे हैं और इधर कप्तान भी बना ले रहे हैं, ठीक है। इसके साथ अगर तीन बैट्समैन ले रहे हैं, दो बैट्समैन और ले रहे हैं, तो फिर आपका ये बॉलर जो है एक एक विकेट भी लेगा तो ये जो है माइनस पॉइंट में जाएगा, तेईस पॉइंट चौबीस पॉइंट, तो ये छट जाएगा। आखिरी में grand लीग आते आते ये छट जाएगा, ठीक है, तो फिर आपका ख़राब हो जाएगा grand लीग की टीम में। तो यहाँ से देखिए रूल ये भी है कि जिस टीम को आपको कप्तान बनाना है तो अगेंस्ट टीम के स्पिनर एक होना चाहिए। आप उस जो भी प्लेयर अगेंस्ट टीम के जो चुन रहे हैं उसमें आपको देखना है कि हमको एक स्पिनर लेना है। वह स्पिनर आप बॉलिंग सेक्शन से ले सकते हैं या फिर ऑलराउंडर सेक्शन से ले सकते हैं, ठीक है। ध्यान रखिएगा कि स्पिनर ड्रीम टीम का हिस्सा बनेगा, ठीक है, बनता है मैक्सिमम मैचेज में बनता है, कोई एक से दो मैच में नहीं बना वो अलग बात है। तो अब देखिए जो टीम बॉलिंग करेगा उसका ऑलराउंडर मेन है, बॉलिंग कर रहा है उसका ऑलराउंडर आपको लेना ही लेना है, भले ही बैटिंग करने वाले टीम का आप ऑलराउंडर छोड़ दीजिए। ये आप ध्यान दीजिएगा, बहुत सारे मैचेज का मैं बता रहा हूँ एक्सपीरियंस। जो टीम बॉलिंग करे उसका ऑलराउंडर लेना है, बॉलर फ्लॉप होगा, ऑलराउंडर वर्क करेगा, बॉलर फ्लॉप होगा, ऑलराउंडर वर्क करेगा। जैसे कि ऑलराउंडर में आप देख लीजिए कि अब इसका ऑलराउंडर ये है, ये है, ठीक है। तो यहाँ पे अब हमको ध्यान इस टीम से हमको एक बॉलर लेना है तो ऑलराउंडर कम से कम दो ले सकते हैं, एक भी ले सकते हैं। अब देखिए ऑलराउंडर किसको लेना है, जो कि मतलब कि सभी 90% लोग उसको लेना ही नहीं चाहेंगे। ऑलराउंडर हमको लेना है डाउन ऑलराउंडर। अब सबका ध्यान तो उस ऊपर वाले पे रहेगा, लेकिन हमको ध्यान देना है डाउन में हो जो उसको जो है कोई नहीं ले रहा हो उसको, ठीक है, उसको लेना है। वो देखिएगा इस टीम का कौन डाउन ऑलराउंडर है, या फिर आप एस्टोनी को लेंगे या फिर इसको लेंगे, ठीक है, क्योंकि यही डाउन ऑलराउंडर पे कोई ध्यान नहीं देता है, सबका ध्यान अप ऑलराउंडर पे रहता है। हो सकता है उस दिन अप ऑलराउंडर फेल हो जाए और डाउन ऑलराउंडर वर्क करे। तो ध्यान दीजिएगा हमको बॉलिंग सेक्शन से एक लेना है और grand लीग के गेम चेंजर बनेगा आपका डाउन ऑलराउंडर, तो डाउन ऑलराउंडर पिक कीजिएगा, ठीक है।
हो सकता है इस टीम का आप दो ऑलराउंडर भी ले सकते हैं, डाउन भी ले सकते हैं, अप भी ले सकते हैं। ऐसे आप कॉम्बिनेशन तैयार कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अप भी लीजिए, लेकिन अप के साथ साथ डाउन रहना चाहिए। अगर आपने सिर्फ अप लिया, डाउन छोड़ दिए, grand league ख़राब हो गया, ठीक है। एक बॉलर यहाँ से आप चाहे तो दो ऑलराउंडर भी उठा सकते हैं, डाउन प्लस अप दोनों, ठीक है। उसके बाद हम आते हैं अभी जो टीम बॉलिंग कर रहा है उसके तरफ, यानी अगेंस्ट टीम की तरफ, चाहे वो बॉलिंग कर रहा हो बैटिंग कर रहा हो, उस टीम की तरफ आते हैं। उस टीम को हमको देखना है कि उसका बैट्समैन कितने हैं बैटिंग सेक्शन में, ठीक है। आप यहाँ से बैटिंग सेक्शन का बैट्समैन आप देख सकते हैं, बहुत ही ध्यान से समझिएगा इसको। यहाँ पे आपका grand league ख़राब हो जाएगा अगर आप इसको समझ नहीं पाए और कुछ अलग सोचना चाहते हैं तो इस पर ध्यान दीजिए। दीपक हुड्डा है कि एल राहुल है, ए बदोनी है, ठीक है। सबसे ज़्यादा 90% वर्किंग है सेकेंड इनिंग में। अब आपको अगेंस्ट टीम का हमको डाउन बैट्समैन कोई नहीं लेगा, ये डाउन बैट्समैन आपको grand league जिताएगा। आपको ध्यान, सबका ध्यान अब कहाँ पे रहेगा, अब जो टीम उसका ऊपर वाला हाई परसेंटेज का भी बैट्समैन लोग रखेगा। मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप मत रखिए, ठीक है, उसको रखिए, अगर आपको लगता है कि वह चल जाएगा तो रखिए, लेकिन इसके साथ आपको ये बैट्समैन चाहिए। grand league वो नहीं जिताएगा, grand league आपको डाउन बैट्समैन जिताएगा। चाहे कोई सा भी टीम में अगर डाउन बैट्समैन पड़ता है उसको पिक करना है, ध्यान दीजिएगा, डाउन बैट्समैन ही आपको जिताने वाला है। अब कुछ टीमें में हमको जो अप बैट्समैन है इसको एक से दो मैचेज में ड्रॉप करना है, इसके आउट होने के चांसेस बने होते हैं, फ्लॉप होने के भी चांसेस बन जाते हैं सेकेंड इनिंग में। तो हमको भले ही इसको ड्रॉप करेंगे लेकिन इसको ड्रॉप नहीं करेंगे, ठीक है। तो आपको यही सोचना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दीपक हुड्डा है या फिर ए बदोनी है, तो आपको ऐसे जो डाउन में जो बैट्समैन है इसको हर एक मैच में लेकर के चलने हैं। अप को भले ही कुछ मैचेज में लेना है, कुछ को ड्रॉप करना है, लेकिन डाउन को किसी में भी ड्रॉप नहीं करना है, तो आपका grand league ख़राब हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अब इस टीम का हमको क्या करना है कि एक ही बैट्समैन अगर हम ले करके जाएंगे, जब एक ही बैट्समैन लेकर के जाएंगे तब हम इसको ऑलराउंडर इस टीम का हमको लेना है। अब एक ही बैट्समैन लिए हैं तो काम कौन करेगा, इस टीम का ऑलराउंडर काम करेगा। तो आप ऑलराउंडर चाहे तो दो ले सकते हैं, ऑलराउंडर चाहे तो एक ले सकते हैं, लेकिन आप ऐसा ऑलराउंडर लीजिएगा जो थोड़ा सा बैटिंग भी करता हो, ठीक है। सिर्फ बॉलिंग वाला मत लीजिएगा, क्योंकि अब उसको ज़रूरत है बैट्समैन की, इसका सारे बैट्समैन आउट हो जाए तो हो सकता है उस दिन ऑलराउंडर बैट्समैन रन मारेगा, ठीक है। तो ऐसे सोचना है। तो हमको एक टीम में जैसे कि बटलर और इस तरह से यहाँ से हम इसका ऑलराउंडर लेंगे, ठीक है। दूसरा टीम में अब हम सिंपल सा इसका बैट्समैन का कॉम्बिनेशन बनाएंगे, उसके बाद सिंपल सा हम इसका ऐसे बैट्समैन का कॉम्बिनेशन बनाएंगे, ठीक है। उसके बाद हमको सिंपल सा इसका ऐसे बैट्समैन का कॉम्बिनेशन बनाएंगे, समझ रहे हैं ना। इस प्रकार से बैट्समैन के कॉम्बिनेशन को रोटेट रोटेट कर देना है। उसके बाद हमको जो कॉम्बिनेशन जो बनाना है इसको हटा करके ऐसे बनाना है, ऐसे बनाना है, ठीक है। अब जब ऐसे कॉम्बिनेशन बनाना है तो ये कॉम्बिनेशन के अनुसार हमको इस टीम के बॉलर कम से कम जो है एक फास्टर बॉलर चाहिए, ठीक है, क्योंकि इस टीम का जो है ओपनर नहीं है, वन डाउन नहीं है, तो फास्टर बॉलर ही जो है विकेट निकालेगा। अगर हम जो है इस टीम का दो ओपनर लेकर के चल रहे हैं तो दोनों ओपनर को जैसे यशस्वी को लेकर के चल रहे हैं इसको, तो हमको इस टीम का फास्टर का ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप इस टीम का हमको जो है बॉलिंग टीम का ऑलराउंडर का ज़रूरत है, ये सब ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब देखिए सेकेंड इनिंग का आप रूल समझ गए। सेकेंड इनिंग में क्या करना है, आप सेकेंड इनिंग का मैं एक और रूल मैं बता रहा हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे के एल राहुल को भी ले रहे हैं और, और यहाँ पे विकेट कीपर में एन पूरन को ले रहे हैं, ठीक है। उसके बाद अगर आप के मेयर्स को ले रहे हैं, के मेयर्स तीन बैट्समैन हो गए, ध्यान दीजिएगा तीन बैट्समैन, एक तो लेना नहीं है किसी भी टीम से अगेंस्ट टीम में तीन बैट्समैन। अगर हमको तीन बैट्समैन लेना है तो हमको वीसी भी अब इसी टीम से चुनना है। तीन बैट्समैन जब आपने खड़ा कर दिया तो वाइस कप्तान भी हमको यही टीम से आना चाहिए, इस टीम से वाइस कप्तान नहीं आना चाहिए, ठीक है। तो अब वहाँ पे चलना चाहिए। अब आपको एक तो यहाँ से हमको दो ही बैट्समैन लेना है, ठीक है। एक तो हमको लेना है डाउन बैट्समैन जो कि आपका हुड्डा हो जाएगा या फिर ए बतनू हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप तो फिर के एल राहुल को ड्रॉप कीजिए या फिर मेयर्स को ड्रॉप कीजिए या फिर दोनों को ड्रॉप कीजिए, ठीक है। इस तरह से आपको सोचना है। फिर इस तरह से डाउन ऑलराउंडर लेना है। डाउन ऑलराउंडर मोस्ट होता है, अगर आपने डाउन ऑलराउंडर छोड़ रहे हैं मैच में फिर आप grand league मतलब ख़राब हो जाएगा आपका grand league. तो इस तरह से आपके टीमें जो है सोचने चाहिए। अब आपको हाई परसेंटेज के बैट्समैन पे सेकेंड इनिंग में रिस्क लेना है। अब एक साथ सभी को नहीं लेना है, जैसे कि के मेयर्स को लिए, राहुल को लिए और इस तरह से हम एन पूरन को भी लिए। तो कहाँ हुआ भाई ये grand league की टीम कहाँ हुआ? ऐसे grand league की टीम हो ही नहीं सकता, ठीक है। ये जो है तीनों हाई परसेंटेज के बैट्समैन नहीं होंगे, दो ही हो सकते हैं, और या तो आपका राहुल पूरन होगा या फिर राहुल मेयर होगा या फिर पूरन और राहुल होगा, ठीक है। इस तरह से आपको ड्रॉप सेकेंड इनिंग में भी करना है, फर्स्ट इनिंग में भी करना है। अब देखिए फर्स्ट इनिंग का कुछ अलग होता है। अगर आपने जस बटलर को कप्तान बनाया है, ठीक है, तो आपका जायसवाल, हेटमायर इस तरह से आ सकते हैं। ये जो प्लेयर है इस तरह से आ सकता है, ठीक है। ये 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 टीमें आ सकते हैं इस तरह से। क्यों आ सकते हैं? क्योंकि इस टीम के पास सभी हाई परसेंटेज के प्लेयर आ सकते हैं, क्योंकि आपका यही टीम का प्लेयर जो है कप्तान है, तो इस टीम के सारे प्लेयर अच्छा कर सकता है, मान सकता है, लेकिन अगेंस्ट टीम का प्लेयर अच्छा नहीं कर सकता है। जब इस तरह से आपके सारे प्लेयर हाई परसेंटेज के जब अच्छा करेंगे इस तरह से, तो फिर वाइस कप्तान भी आपको इसी टीम के प्लेयर से लेना है। जब सारे अच्छे प्लेयर हम इस टीम से ले रहे हैं तो हमको कप्तान वाइस कप्तान इसी टीम से लेना है, हमको दूसरे टीम के तरफ नहीं जाना है। और दूसरे टीम के पास हमको चार ही प्लेयर लेने हैं, इस टीम से हमको सात प्लेयर लेने हैं, ठीक है। आप निश्चित इस समय गए होंगे फ्रेंड। तो वीडियो को एक लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर।